Hello friends, welcome to NET JRFMIND. Public administration के इस क्रैश कोर्स में हम देख चुके थे scientific management theory, classical theory, M P Follett, Chester Barnard, human relation theory और आपकी बिहेवियरल थ्योरी। हम लास्ट क्लास में ये देख चुके थे। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ये सारी क्लासेस भी देख लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली जो भी क्लासेस हैं वो आपको मिल सके। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Decisionmakingtheory। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको एक चीज़ और बता दूं, जैसे कि हमारा ये Public Administration का क्रैश कोर्स है आपके NET JRF के एग्ज़ाम के लिए, जो कि 21 फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। ऐसे ही हम politicalscience की हर यूनिट के लिए एक क्रैश कोर्स लेकर आएंगे आपके लिए। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। ठीक है, तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा Decisionmakingtheory। तो फ्रेंड्स, जो Decisionmakingtheory है वो आपकी हर्बर्ट साइमन ने दी थी। ठीक है, तो हर्बर्ट साइमन जो हैं वो डिसीजन मेकिंग को कैसे डिफाइन करते हैं? तो हर्बर्ट साइमन कहते हैं कि बहुत सारे जो अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन जो होते हैं उसमें से जो भी हम डिसीज़न लेते हैं वो सबसे ज़्यादा हमारी रैशनल चॉइस होती है। ठीक है, सपोज़ कीजिए बहुत सारे हमारे पास ये ऑप्शन है। ठीक है, इन ये जो ऑप्शन है इसमें सबसे ज़्यादा जो बेस्ट डिसीज़न हमारे लिए होगा, सबसे ज़्यादा जो रैशनल होगा, ठीक है, हम उसी को डिसीज़न मेकिंग में लेते हैं ना, वही डिसाइड करते हैं कि हम ये करेंगे। ठीक है, तो हर्बर्ट साइमन को Decisionmakingtheory के लिए जाना जाता है। और हर्बर्ट साइमन जो है डिसीजन मेकिंग को कैसे डिफाइन करते हैं? The optimum rational choice between alternative course of action. ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, जो Decisionmakingtheory है ना, इससे आपके चार मॉडल रिलेटेड हैं। ठीक है, चार मॉडल रिलेटेड हैं। साथ में आप अपने नोट्स ज़रूर बना लें अगर इन क्लासेस को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाना चाहते हैं। ठीक है, तो देखिए Decisionmakingtheory से चार मॉडल रिलेटेड हैं। सबसे पहला मॉडल है आपका बाउंडेड रैशनैलिटी मॉडल। ठीक है, बाउंडेड रैशनैलिटी मॉडल आपका रिलेटेड है। देखिए, तो बाउंडेड रैशनैलिटी जो मॉडल है इसको किसने दिया था? हर्बर्ट साइमन ने दिया था। ठीक है, अभी हमने देखा था ना कि हर्बर्ट साइमन ने डिसीजन मेकिंग के लिए क्या बताया था? रैशनल चॉइस। ठीक है, हम रैशनल चॉइस को चुनते हैं। तो इस मॉडल का नाम भी क्या है? बाउंडेड रैशनैलिटी मॉडल। किसने दिया था? हर्बर्ट साइमन ने दिया था। ठीक है, देखिए तो हर्बर्ट साइमन ने दिया था। तो हर्बर्ट साइमन इसमें क्या कहते हैं? He observed he observed that human behavior in an organizational setting is characterized by bounded rationality, leading to satisfying decision as against maximizing decision. देखिए, हर्बर्ट साइमन कहते हैं कि जो एक ह्यूमन होता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है, वो कैसे डिसीजन मेकिंग करता है। तो ह्यूमन एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कैसे डिसीजन मेकिंग करता है? बाउंडेड रैशनैलिटी से। हर्बर्ट साइमन का कहना है कि जो रैशनैलिटी होती है ना, तार्किकता, उसकी भी अपनी एक सीमा होती है, ठीक है, वो बाउंडेड होती है, उसकी भी अपनी एक सीमा होती है। तो हम जो भी डिसीजन अपनी लाइफ में लेते हैं वो एक सेटिस्फाइसिंग डिसीजन होता है। कैसा डिसीजन होता है? सेटिस्फाइसिंग डिसीजन होता है अगेंस्ट मैक्सिमाइजिंग डिसीजन। कहने का मतलब ये है कि जो एक बेस्ट डिसीजन हो सकता था ये, ठीक है, लेकिन हमें उसका पता नहीं है। क्यों? क्योंकि एक बाउंडेड रैशनैलिटी है, हमारी जो रैशनैलिटी है उसकी भी एक सीमा है, ठीक है। तो हम कौन सा डिसीजन ले रहे हैं? हम एक सेटिस्फाइसिंग डिसीजन ले रहे हैं, ठीक है, किसके अगेंस्ट में? जो एक मैक्सिमाइजिंग डिसीजन हो सकता था, ठीक है। तो हर्बर्ट साइमन यही कहते हैं। देखिए दूसरा मॉडल है हमारा, इन एक चीज़ और आप यहाँ पर जान लीजिए, यहाँ पर एक वर्ड है जोन ऑफ एक्सेप्टेंस, शायद आप देख पा रहे होंगे ये वर्ड, ठीक है। तो ये एग्जाम में आपके आता है कि ये वर्ड है, ध्यान से देखिए, जोन ऑफ एक्सेप्टेंस, ठीक है। तो जोन ऑफ एक्सेप्टेंस जो वर्ड है आपका, ये किससे जुड़ा हुआ है? याद रखना आपके हर्बर्ट साइमन से ही जुड़ा हुआ है, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने एक वर्ड देखा था जोन ऑफ इंडिफरेंस, ठीक है, जोन ऑफ इंडिफरेंस देखा था हमने एक्सेप्टेंस थ्योरी में, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर एक वर्ड है जोन ऑफ एक्सेप्टेंस, ये किससे रिलेटेड है? हर्बर्ट साइमन से रिलेटेड है, ठीक है। तो दूसरा मॉडल है हमारा, तो हमने एक मॉडल देख लिया बाउंडेड रैशनैलिटी मॉडल। दूसरा मॉडल है फ्रेंड्स हमारा Decisionmakingtheory में ही, ठीक है, इंक्रीमेंटल मॉडल। इंक्रीमेंटल मॉडल किसने दिया था? चार्ल्स ई लिंडब्लूम ने दिया था, ठीक है। इंक्रीमेंटल मॉडल किसने दिया था? चार्ल्स ई लिंडब्लूम ने दिया था। इनका एक आर्टिकल है the science of muddling through, जो कि 1959 में पब्लिश हुआ था। तो इसी में इन्होंने ये अपना जो मॉडल है डिसीजन मेकिंग का इंक्रीमेंटल मॉडल दिया था, ठीक है। इट इज़ अपोजिट, ये अपोजिट है जो हर्बर्ट साइमन ने ऊपर मॉडल दिया था ना रैशनैलिटी का मॉडल, तो ये अपोजिट है हर्बर्ट साइमन के रैशनल मॉडल के। तो लिंडब्लूम आखिर क्या कहते हैं इसमें? तो लिंडब्लूम कहते हैं, Lindblom says that what actually occurs in, देखिए, administrative decision is incrementalism, that is virtual continuation of the previous activities with few modification. तो यहाँ पर जो लिंडब्लूम है वो कहते हैं कि आखिर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होता क्या है, जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिए जाते हैं ना, तो जो पहले डिसीजन हो चुका है बस उसमें ही थोड़ा सा फेरबदल करके वही डिसीजन लिया जाता है। आगे भी देखिए, एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन इज इंक्रीमेंटलिज्म, थोड़ा सा फेरबदल उसमें किया जाता है, that is virtual continuation of the previous activities. जो भी पहले डिसीजन हुए थे उसी में ही फ्यू मॉडिफिकेशन, थोड़ा सा बदलाव करके वही डिसीजन आगे भी लिया जाता है, ठीक है। In the incremental Sorry, the incrementalism model is also known as branching model. तो जो इंक्रीमेंटल मॉडल है ये ब्रांचिंग मॉडल के नाम, ब्रांचिंग टेक्निक के नाम से भी जाना जाता है। Model of successive limited comparison इस नाम से भी जाना जाता है, और step by step decision making, ठीक है। तो ये आपका जो इंक्रीमेंटल मॉडल है ये इसके अदर नाम है। देखिए दस लिंडब्लूम एज्यूम, तो लिंडब्लूम क्या एज्यूम करते हैं, that the past activities and experiences are used. जो भी पहले की एक्टिविटीज़ हुई हैं, पहले जो भी डिसीजन लिए गए हैं, ठीक है, जो भी एक्सपीरियंसेस हैं उसको यूज़ किया जाता है बाय द एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेटर के द्वारा to make future decision, future के डिसीजन को लेने के लिए, ठीक है। लिंडब्लूम क्या कह रहे हैं कि जो भी पहले डिसीजन लिए गए हैं, जो भी पहले एक्सपीरियंस है, उसका एडमिनिस्ट्रेटर के द्वारा यूज़ किया जाता है फ्यूचर के डिसीजन को लेने के लिए, ठीक है। तो अभी आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि इंक्रीमेंटलिज्म का मतलब क्या है, मॉडिफिकेशन का मतलब क्या है, ठीक है। तो हमने दूसरा मॉडल देखा किसका, आ, चार्ल्स ई लिंडब्लूम का। कौन सा मॉडल दिया है इन्होंने, इंक्रीमेंटलिज्म का मॉडल दिया है, ठीक है। तो देखते हैं तीसरा मॉडल, ये सारे डिसीजन मेकिंग के ही मॉडल हैं, ठीक है, चार मॉडल हैं। तो तीसरा जो मॉडल है फ्रेंड्स, मिक्स्ड स्कैनिंग मॉडल। जो मिक्स्ड स्कैनिंग मॉडल है ये डिसीजन मेकिंग का ही एक मॉडल है जिसको अमिताई एटिजियोनी ने दिया है, ठीक है। अमिताई एटिजियोनी ने दिया है, इनके आर्टिकल का नाम है mixed scanning a third approach to decision making, जो कि 1967 में पब्लिश हुआ था, ठीक है। तो मिक्स्ड स्कैनिंग मॉडल अमिताई एटिजियोनी ने दिया है। इसमें इन्होंने क्या किया है, देखिए जो हमने अभी तक दो मॉडल देखे थे, ठीक है, पहले हर्बर्ट साइमन का एक रैशनल मॉडल देखा, दूसरा हमने क्या देखा था अभी चार्ल्स ई लिंडब्लूम का इंक्रीमेंटलिज्म का इंक्रीमेंटलिज्म का मॉडल देखा, ठीक है। तो अमिताई एटिजियोनी ने क्या किया, ये जो दो मॉडल थे ना इसको मिक्स कर दिया, तभी इनके मॉडल का नाम है मिक्स्ड स्कैनिंग मॉडल, ठीक है। देखिए लिखा भी है, he combines the element of both model, देखिए rational model and incremental model, इन उन्होंने जो है इन दोनों के एलिमेंट को लिया है अमिताई एटिजियोनी ने, ठीक है। तो एटिजियोनी ने क्या कहा है, Etzioni broadly agrees with Lindblom's criticism of the rational model. हमने पढ़ा था कि जो लिंडब्लूम का, आ, जो लिंडब्लूम का मॉडल है वो किसको क्रिटिसाइज करता था, रैशनल मॉडल को, साइमन के, आ, साइमन के मॉडल को वो क्रिटिसाइज करता था ना, तो रैशनल मॉडल को, लिंडब्लूम का मॉडल। देखिए Etzioni broadly agree with Lindblom's criticism of the rational model. तो जो एटिजियोनी है ना, अमिताई एटिजियोनी, इनके मॉडल का नाम मिक्स्ड स्कैनिंग, ठीक है। तो ये लिंडब्लूम से एग्री करते हैं कि रैशनल मॉडल को ये भी नहीं मानते।
देखिए एटिजियोनी एग्री करते हैं लिंडब्लूम से, जो वो रैशनल मॉडल का जो क्रिटिसाइज़ करता है, लेकिन फिर भी however he also says that incremental model is having two main drawbacks. लेकिन फिर भी जो एटिजियोनी है ना, वो कहते हैं जो भी जो इंक्रीमेंटल मॉडल है, ठीक है, ये अच्छा है, लेकिन इसमें क्या है, दो ड्रॉबैक्स हैं, दो आप मान सकते हैं कि दो बेकार चीज़ें हैं, ठीक है। क्या बेकार चीज़ें हैं इंक्रीमेंटल मॉडल में जो एटिजियोनी देखते हैं? पहली, इट डिस्करेज सोशल इनोवेशन। जो लिंडब्लूम का इंक्रीमेंटल मॉडल है ना, वो किस चीज़ को डिस्करेज करता है? Social innovation. देखिए यहाँ पर हम कुछ भी नया तो सोच नहीं पाते, इनोवेशन को डिस्करेज करता है ना, क्योंकि लिंडब्लूम ने क्या कहा था कि जो भी डिसीजन मेकिंग हो रही है वो कैसे हो रही है, जो पहले डिसीजन हो चुके हैं बस उसी में ही कुछ थोड़ा सा फेरबदल हमने कर दिया, मॉडिफिकेशन कर दिया और एक नया डिसीजन हमने ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ नया इन्वेंट हुआ क्या, कुछ नया इनोवेशन हुआ डिसीजन मेकिंग में? नहीं। तो ये इस चीज़ को क्या करता है, डिस्करेज करता है, ठीक है। इट डिस्करेज सोशल इनोवेशन, ये सोशल इनोवेशन को डिस्करेज करता है। It can't be applied to fundamental decision, वही चीज़, ये जो फंडामेंटल डिसीजन होता है, एक न्यू डिसीजन होता है, लिंडब्लूम के मॉडल को हम उसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा तीसरा मॉडल। तीसरा मॉडल कौन सा था हमारा? अमिताई एटिजियोनी का मिक्स्ड स्कैनिंग मॉडल, ठीक है, जिसमें इन्होंने रैशनल मॉडल और इंक्रीमेंटल मॉडल दोनों को मिक्स कर दिया था, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, चौथा मॉडल है हमारा ऑप्टिमल मॉडल, ठीक है। ऑप्टिमल मॉडल किसने दिया है? इही जे के ड्रोर ने दिया, सॉरी इही जे के ड्रोर ने दिया है, ठीक है, ऑप्टिमल मॉडल। तो ऑप्टिमल मॉडल इनकी बुक का नाम है इही जे के ड्रोर की, his book public policy making re examined, ठीक है, इसी में इन्होंने ये अपना मॉडल दिया था। तो इसमें क्या सजेस्ट किया है इन्होंने कि an optimal approach to policy making, इन्होंने पॉलिसी मेकिंग की एक ऑप्टिमल अप्रोच, ऑप्टिमल अप्रोच का मतलब होता है सर्वश्रेष्ठ अप्रोच, ठीक है, ये अपने मॉडल को सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, ये कहते भी हैं। देखिए, he claims that his optimal model is superior to all existing normative models of decision making. तो यही जे के ड्रोर कहते हैं कि जितने भी डिसीजन मेकिंग के जो जितने भी मॉडल एग्जिस्ट करते हैं ना डिसीजन मेकिंग के, उनमें जो इनका मॉडल है, ऑप्टिमल मॉडल है, वो क्या है, सुपीरियर है, सर्वश्रेष्ठ है सबसे, ठीक है, ऐसा ये क्लेम करते हैं। देखिए, optimal model has three principal phases. जो ऑप्टिमल मॉडल है इसके कुछ तीन फेजेस होते हैं जो कि ई जे के ड्रोर ने बताया है। पहला फेज क्या है, meta policy making. Meta policy making का मतलब है पॉलिसी, कोई भी नीति हम बना रहे हैं ना, उसके बनाने से जो पहले का टाइम है, ठीक है, नीति बनाने का जो पहले का टाइम है, meta policy making. Policy making जब हम नीति बना रहे हैं, और पोस्ट पॉलिसी मेकिंग जब हमारी नीति बन चुकी है और उसको हम लागू कर रहे हैं, ठीक है। तो ऑप्टिमल मॉडल जो है इन तीन प्रिंसिपल फेजेस पर क्या करता है, ध्यान देता है। नीति बनाने से पहले का समय, पॉलिसी बनाने से पहले का समय, पॉलिसी बनाने का समय और पॉलिसी बनाने के बाद का समय, ठीक है, वो कैसे लागू हो रही है। तो जो ई जे के ड्रॉर थे, इन्होंने अपने ऑप्टिमल मॉडल को क्या बताया था? सर्वश्रेष्ठ बताया था, ठीक है। देखिए तो हमने क्या देखा फ्रेंड्स, आज हमने आ, क्या देखा, Decisionmakingtheory देखी ना हमने, आज हमने Decisionmakingtheory देखी। तो Decisionmakingtheory के लिए वैसे कौन जाने जाते हैं? हर्बर्ट साइमन जाने जाते हैं, ठीक है, जिसमें हमने चार मॉडल देखे। सबसे पहला मॉडल हमने देखा था हर्बर्ट साइमन का ही, बाउंडेड रैशनैलिटी मॉडल, ठीक है। दूसरा मॉडल हमने क्या देखा था, देखिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं। दूसरा मॉडल हमने इंक्रीमेंटल मॉडल देखा। इंक्रीमेंटल मॉडल किसका था? चार्ल्स ई लिंडब्लूम का था, ठीक है। तीसरा मॉडल हमने क्या देखा था? तीसरा हमने देखा था मिक्स्ड स्कैनिंग मॉडल, जो कि अमिता एटिजियोनी ने दिया था। और चौथा मॉडल था हमारा ऑप्टिमल मॉडल, जो कि ई जे के ड्रॉर का था, ठीक है। आप अपने नोट्स ज़रूर बना लेना इन क्लासेस से, आपके लिए एग्ज़ाम में बहुत हेल्पफुल होंगे ये, ठीक है। आपको हमारी क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.